Hello everyone, welcome to Study for Success. दोस्तों, आज है 22 नवंबर 2023 और 22 नवंबर 2023 से current affairs से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं सभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल स्टडी फॉर सक्सेस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। हाल ही में विश्व शौचालय दिवस कब मनाया गया? हाल ही में विश्व शौचालय दिवस 19 नवंबर को मनाया गया था। ऑप्शन बी 19 नवंबर राइट आंसर है। चलिए देखते हैं नवंबर मंथ में कौन-कौन से दिवस मनाए गए। एक नवंबर को विश्व शाकाहार दिवस मनाया गया। दो नवंबर को पत्रकारों के खिलाफ अपराधों के लिए दंड समाप्त करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तीन नवंबर को विश्व जेलीफिश दिवस, अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस मनाया गया। पाँच नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। छह नवंबर को युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया गया। आठ नवंबर को विश्व रेडियोग्राफी दिवस मनाया गया। नौ नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया। दस नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया गया। ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। बारह नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस मनाया गया। तेरह नवंबर को विश्व दयालुता दिवस मनाया गया। चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया गया। पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया गया। सोलह नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस और अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस और विश्व दर्शन दिवस मनाया गया। सत्रह नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस मनाया गया। अठारह नवंबर को प्राकृतिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके द्वारा लिखित पुस्तक building partnerships India and international cooperation for maritime securities का विमोचन हुआ? हिमाद्री दास द्वारा लिखित पुस्तक building partnerships India and international cooperation for maritime securities का विमोचन हुआ। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अच्छा, तो ये पुस्तक राकेश पाठक द्वारा लिखित पुस्तक सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन का विमोचन किया गया।
मनोज सिन्हा ने warrior on wheels wheelchair to Padmashri पम तक का विमोचन किया। अशोक टंडन द्वारा लिखित पुस्तक रिसर्च स्विंग को लॉन्च किया गया। विवेक अग्निहोत्री ने अपनी नई पुस्तक the book of life my dance with Buddha for success launch की। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे 2023 केनेथ बोल्डिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? हाल ही में बीना अग्रवाल डेविड बार्किन को 2023 केनेथ बोल्डिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों राइट आंसर है। महाराष्ट्र सरकार सुरेश वाडकर को लता मंगेशकर पुरस्कार देगी। पहला life time distinguishing the peace award Salman Rushdie को मिला है। उन्नीसवें कलाकार पुरस्कार से अपोलिनारिस डिसूजा को सम्मानित किया जाएगा। Wild life photographer of the year पुरस्कार से विहान तल्या को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने अस्पतालों में ड्यूटी घंटों के दौरान ड्रेस कोड अनिवार्य कर दिया है? हाल ही में त्रिपुरा राज्य ने अस्पतालों में ड्यूटी घंटों के दौरान ड्रेस कोड अनिवार्य कर दिया है। Option B Tripura right answer है। ई कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला चौथा राज्य त्रिपुरा बना है। त्रिपुरा सरकार ने महिलाओं के लिए गुलाबी शौचालय स्थापित करने की घोषणा की है। त्रिपुरा में महाराजा बीर विक्रम की 115वीं जयंती मनाई गई। त्रिपुरा में ऐतिहासिक खर्ची पूजा शुरू हुई है। सौरभ गांगुली त्रिपुरा के टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। हाल ही में बी एन गोस्वामी का निधन हुआ है, वे कौन थे? बी एन गोस्वामी एक इतिहासकार थे, तो ऑप्शन ए इतिहासकार राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट के बोर्ड ने किसे सीनियर पुरुष टीम का नया मुख्य चयनकर्ता नियुक्त किया है? हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इंजमाम उल हक को सीनियर पुरुष टीम का नया मुख्य चयनकर्ता नियुक्त किया है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। विश्व कप में सर्वाधिक छक्के लगाने वाले बल्लेबाज रोहित शर्मा बने हैं। पूर्व क्रिकेटर मध्या मुरलीधरन की बायोपिक 800 रिलीज हुई है। वनडे विश्व कप में चार शतक लगाने वाले दुनिया के तीसरे क्रिकेटर क्विंटन डिकॉक बने हैं। वनडे विश्व कप में भारत के सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज मोहम्मद शमी बने हैं। क्रिकेट से जुड़े बेसबॉल शब्द को कॉलिंस डिक्शनरी में जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत और किस देश के बीच दूसरी टू प्लस टू वार्ता नई दिल्ली में आयोजित हुई है? Option B Australia right answer है।
ऑस्ट्रेलिया अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह करने जा रहे हैं। विश्व में जीवित परजीवी कृमि का पहला मामला ऑस्ट्रेलिया में पाया गया। नौसैनिक अभ्यास मालाचार का सत्ताईसवां संस्करण ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एनसीईआरटी ने सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम में सुधार करने के लिए कितने सदस्यीय पैनल की नियुक्ति की? Option C 35 right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने अंतर्देशीय मछली पालन मैदानी क्षेत्र में पहला स्थान प्राप्त किया है? Option B Uttar Pradesh right answer है। उत्तर प्रदेश में भारत का पहला जल विश्वविद्यालय खुलेगा। रन फॉर यूनिटी कार्यक्रम का आयोजन लखनऊ में किया गया। भगवान बुद्ध की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा को सांची में स्थापित की जाएगी। उत्तर प्रदेश सरकार तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव आयोजित करेगी। उत्तर प्रदेश ने 100 परसेंट ओडीएफ प्लस कवरेज हासिल किया है। Thanks for watching my video. दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ और साथ में सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।